दोस्तों नमस्कार, मैं शिवराम सिंह एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल Smart Point पर। दोस्तों जैसे कि हमने एस बी आई क्विक के ऊपर एक जो है वीडियो बनाया था, तो उसमें हमने जो है बताया था कि अगर आप ग्रीन पिन के बारे में जानना चाहते हैं तो आप जो है हमें कमेंट करना, तो हम जो है ग्रीन पिन के ऊपर जो है वीडियो बना के ले आएंगे। तो आप में से बहुत सारे लोगों ने जो है कमेंट्स किए हैं कि ग्रीन पिन बना के हमें दिखाइए, ग्रीन पिन कैसे बनता है, ग्रीन पिन क्या होता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको ग्रीन पिन के बारे में जानकारी देंगे कि आप ग्रीन पिन को कैसे जनरेट कर सकते हैं और ये ग्रीन पिन क्या होता है। तो चलिए फटाफट से जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले तो आपको बता दें कि अगर आप एस बी आई क्विक एप्लीकेशन के थ्रू जो है ग्रीन पिन को जनरेट करना चाह रहे हैं तो आपको S B I quick application जो है इंस्टॉल करके रखना पड़ेगा अपने एंड्रॉयड मोबाइल में। और अगर आप सादा फ़ोन चलाते हैं, यानी कि नॉर्मल सा जो होता है कीपैड वाला, उसे चलाते हैं तो जो है उस पर भी कर सकते हैं। और पहले समझ लेते हैं कि ये ग्रीन पिन होता क्या है। तो देखिए यहाँ पे एटीएम कम डेबिट कार्ड का एक ऑप्शन दिखता है एस बी आई क्विक में। इस पर अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एटीएम कार्ड से रिलेटेड ऑप्शन मिल जाते हैं। सबसे पहला एटीएम कार्ड ब्लॉकिंग का है, उसके बाद ATM card switch on off करने के लिए है, और उसके बाद जो है जनरेट ग्रीन पिन का है। तो यहाँ पे जो है क्वेश्चन ये हुआ कि ये ग्रीन पिन क्या होता है, कैसे जनरेट करते हैं। जो ग्रीन पिन इसका नाम है, तो ये भी एटीएम कार्ड का जो आप पिन जनरेट करते हैं तो उस पिन जनरेट करने को जो है यहाँ पे ग्रीन पिन बोला गया है, केवल नाम चेंज किया गया है। बाकी यहाँ पे ग्रीन पिन कोई अलग स्पेशल कैटेगरी में कोई चीज़ नहीं आती इसमें ऐसी जिसमें जो है ऐसे कुछ स्पेशल बताया जाए। तो ग्रीन पिन केवल इसे नाम दिया गया है एटीएम कार्ड के पिन को। अब इसे ग्रीन पिन इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये जो है ऑनलाइन जनरेट होता है, यानी कि पेपरलेस होता है। पहले आपने देखा होगा एटीएम कार्ड का पिन जो है हमें बाई पोस्ट आया करता था पेपर के थ्रू, जिसमें पिन नंबर लिखा रहता था। तो यहाँ पे जो है ऑनलाइन जनरेट करते हैं तो इसे हम ग्रीन पिन बोलते हैं, बाई पोस्ट आता है तो उसे आप सिंपल सा एटीएम कार्ड का पिन बोलते हैं। तो बस केवल इतना सा डिफरेंस है, यहाँ पे केवल नाम चेंज कर दिया गया है। इसे एटीएम कार्ड का पिन भी आप बोल सकते हैं, यहाँ पे ग्रीन पिन है, यहाँ पे एटीएम कार्ड का पिन बोल सकते हैं। तो ये ग्रीन पिन केवल जो है नाम है, बाकी यहाँ पे स्पेशल इसमें कुछ नहीं है, ना ही कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट है। तो यहाँ पे इसे केवल पेपरलेस होने की वजह से ग्रीन पिन का नाम दिया गया है, क्योंकि इसे आप ऑनलाइन जनरेट कर सकते हैं, कोई भी पेपर वर्क इसमें आपको नहीं करना होता है। तो यहाँ पे ये क्लियर हो गया होगा कि ये ग्रीन पिन क्या होता है। अब बात करते हैं इसे जनरेट करने की। तो जैसे कि नॉर्मली आप मान के चलिए आपके पास एटीएम कार्ड है, उसका पिन आप भूल गए हैं, या नया कार्ड है उसका पिन आप बनाना चाह रहे हैं, कोई भी रीज़न हो, अगर आप पिन जनरेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, जिसे जो है ग्रीन पिन का नाम दिया गया है। और इसके आपको दो तीन ऑप्शन मिल जाएंगे पिन जनरेशन को लेके। सबसे पहला ऑप्शन मिल जाएगा एसएमएस के थ्रू। एसएमएस के थ्रू भी आप जो है पिन को जनरेट कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा आईवीआर के थ्रू, यानी कि कॉल करके कस्टमर केयर पे, लेकिन वो ऑप्शन अभी बंद चल रहा है। कस्टमर केयर पे आपको पिन बना के नहीं दिया जाएगा, अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है बंद चल रहा है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने है, जिसे जो है ग्रीन पिन बोला गया है। तो यहाँ से जो है ग्रीन पिन आप जनरेट कर सकते हैं, यानी कि अपने एटीएम कार्ड का पिन जनरेट कर सकते हैं।
उसके बाद जो अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है तो इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से भी आप जो है पिन जनरेट कर सकते हैं, जिस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे आपको ये सारे वीडियो मिल जाएंगे। तो आज हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं कि एस बी आई क्विक एप्लीकेशन की मदद से हम जो है ग्रीन पिन यानी कि ए टी एम कार्ड का पिन कैसे जनरेट करते हैं। दूसरा यहीं पे आपको मैं इसी वीडियो में बता दूंगा कि आप अगर नॉर्मल मोबाइल चलाते हैं तो उसके थ्रू भी आप एस एम एस के थ्रू जो है कैसे जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे पिन जनरेट करने के लिए आपको ज़रूरी नहीं कि आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल होना चाहिए, आपके पास सिंपल मोबाइल है तो उससे भी आप जनरेट कर सकते हैं। तो इसका प्रोसेस समझने के लिए हमने S B I quick application open कर रखा है। यहाँ पे A T M cum debit card है, इस पे जाएंगे। इस पे जाने के बाद सबसे नीचे जनरेट ग्रीन पिन है, इस पे जाएंगे। इस पे आने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, जहाँ पे सबसे पहले वाले ऑप्शन में आपको अपने ए टी एम कार्ड के लास्ट के चार अंक डालने हैं। ए टी एम कार्ड पे जो अंक लिखे होते हैं उसके लास्ट में जो भी चार अंक हैं वो आपको यहाँ पे देने हैं। उसके नीचे यहाँ पे फोर डिजिट मांग रहा है आपके अकाउंट की, तो वो भी आपको अपने अकाउंट नंबर के लास्ट के फोर डिजिट यहाँ पे डाल देने हैं। चलिए मैं यहाँ पे आपको डाल के दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं हमने ऊपर वाले बॉक्स में जो है अपने ए टी एम कार्ड के लास्ट के चार अंक डाले हुए हैं, उसके नीचे हमने अपने अकाउंट के लास्ट के चार अंक डाले हुए हैं। ये दोनों डिटेल हम फिल करने के बाद यहाँ पे सबमिट है, सबमिट पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम जो है अपने एस एम एस बॉक्स के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे एस एम एस बॉक्स में आने के बाद ऊपर देखिए सेंडर नंबर ऑटोमेटिक आ गया है five six seven six seven six. नीचे मैसेज टाइप होके आ गया है PIN space card number space account number, लेकिन ये दोनों के लास्ट के चार चार अंक हैं, अकाउंट नंबर के और डेबिट कार्ड के। तो इस तरीके से अगर आप चाहें तो डायरेक्टली मैसेज भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि S B I quick application के थ्रू आप करें। यहाँ पे मैं आपको दोनों चीज़ें बता रहा हूँ इसीलिए कि आप कंफ्यूज ना हो। इस तरीके से आप जो है क्रिएट मैसेज में जाएंगे, जैसे मैसेज सेंड करते हैं वहाँ पे जाने के बाद सेंडर नंबर में आपको ये वाला नंबर देना है five six seven six seven six और नीचे मैसेज में टाइप करना पी आई एन, स्मॉल में नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना, कैपिटल लेटर में आपको पी आई एन, उसके बाद एक स्पेस देना है, उसके बाद अपने ए टी एम कार्ड के लास्ट के चार अंक डालने हैं, उसके बाद फिर से एक स्पेस देना है और उसके बाद जो है अपने अकाउंट के लास्ट के चार अंक डाल देने हैं। ये सब डालने के बाद जो है यहाँ पे देखिए सेंड करने के लिए आपको ऑप्शन मिलेंगे सिम वन और सिम टू। अगर आप एंड्रॉयड यूजर हैं, सादा फ़ोन चलाते हैं तो आप सेंड करेंगे तो वहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आप सिम वन या टू से सेंड करना चाह रहे हैं, तो आपको उसी नंबर से ये एस एम एस सेंड करना है जो नंबर आपका बैंक अकाउंट के साथ में रजिस्टर्ड है। यहाँ पे दूसरे नंबर से आपको नहीं करना है। और उससे पहले हम आपको यहाँ पे बता दें कि अगर आपके मोबाइल नंबर पे बैलेंस नहीं है तो उसमें बैलेंस पहले डाल दीजिए, क्योंकि अगर आपके में बैलेंस मेन बैलेंस नहीं होगा तो ये एसएमएस सेंड नहीं होगा। इस बात का विशेष ध्यान रखना, क्योंकि आज की डेट में ज़्यादातर अनलिमिटेड प्लान लोग यूज़ करते हैं तो बैलेंस नहीं रखते हैं बना के।
अगर आपके अकाउंट में मिनिमम तीन रुपये का बैलेंस होगा तो ये एसएमएस सेंड होगा, अगर तीन रुपये का बैलेंस नहीं होगा तो ये एसएमएस सेंड नहीं होगा, क्योंकि इस एसएमएस का चार्ज जो है वो कटेगा और वो चार्ज होगा तीन रुपये। तीन रुपये का बैलेंस आपके मोबाइल में मिनिमम होना चाहिए, वो भी मेन बैलेंस में। तो अगर आपके मोबाइल में तीन रुपये का मिनिमम बैलेंस है तो आप इसे सेंड कर सकते हैं, नहीं है तो पहले उसे रिचार्ज कर लें, चाहे दस रुपये से करें, उसके बाद ही इस एसएमएस को सेंड कीजिए। चलिए हम यहाँ पे सेंड करके भी आपको दिखाते हैं। हमारा जो बैंक अकाउंट के साथ में रजिस्टर्ड है नंबर वो सिम टू वाला है, तो हम सिम टू वाले से यहाँ पे सेंड पे क्लिक करेंगे। सिम टू पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा मैसेज जो है सेंड हो गया। नीचे आप देख सकते हैं एसएमएस का चार्ज जो है वो तीन रुपये कट गया और मेरे मेन बैलेंस में छः रुपये उनहत्तर पैसे बचा है। यहाँ पे जो चार्ज है वो आपका कटना ही कटना है, ये एसएमएस फ्री में सेंड नहीं होगा। ये एसएमएस सेंड होने के बाद आपके पास जो है बैंक से एक वापसी एसएमएस आ जाएगा। मैं बैक आता हूँ, इसे बंद कर देता हूँ एक बारी। तो ये सेंड करने के बाद हम एसएमएस बॉक्स को अपना ओपन करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले हमारे पास जो है स्टेट बैंक की तरफ से रिप्लाई मैसेज आ चुका है। उसके नीचे जो हमारा अभी मैसेज सेंड हुआ था वो मैसेज है। तो हम चलिए इसे ओपन करते हैं जो बैंक से हमें वापसी मिला है। इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हैं ओटीपी करके एक नंबर दिया हुआ है। इसे मैं बिल्कुल हाइड नहीं कर रहा हूँ, आप लोगों के बिल्कुल सामने है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओटीपी करके एक नंबर है फोर डिजिट का। ये ओटीपी आपका एटीएम का पिन है, यानी कि ग्रीन पिन है, जिसे आप अपने एटीएम में यूज कर सकते हैं कहीं भी किसी भी जगह। लेकिन यहाँ पे आपका ये पिन तो जनरेट हो गया। एक बात का और ध्यान रखना, ये पिन जो जनरेट हुआ है ये परमानेंट पिन नहीं है। यहाँ पे जो है ये 24 घंटे के लिए वैलिड होता है। 24 घंटे के अंदर जो है आपको किसी भी एटीएम मशीन पे जाके अपना जो है पिन चेंज कर लेना है। अगर आप ये पिन चेंज नहीं करेंगे तो ये आपका 24 घंटे बाद पिन जो है एक्सपायर हो जाएगा। 24 घंटे बाद ये काम नहीं करेगा। उसके बाद आपको फिर से यही दोबारा से प्रोसेस करना पड़ेगा और दोबारा से पिन मंगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे एटीएम का पिन बोल लीजिए, चाहे ग्रीन पिन बोल लीजिए, ये आपके पास आ चुका है और जो है इसे अब आप जो है यूज कर सकते हैं। जब आप चेंज कर लेंगे, चेंज करने के बाद जो भी आप फोर डिजिट का पिन बनाएंगे वो आपका परमानेंट लाइफ टाइम के लिए पिन हो जाएगा। उसे आप जब चाहें अपनी इच्छा से फिर चेंज कर सकते हैं, न चाहें तो मत कीजिए। लेकिन फ़िलहाल जो अभी आपको मिलेगा ये वाला आपको चेंज करना ही करना होगा। मैसेज में भी आप साफ साफ पढ़ सकते हैं, बैंक ने साफ साफ यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि ये जो पिन आपको बैंक की तरफ से मिला है ये 24 घंटे के लिए आपका है। 24 घंटे बाद ये एक्सपायर हो जाएगा और 24 घंटे के अंदर जो है आपको इसे चेंज कर लेना है। चेंज करने का प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है। दूसरा ऑप्शन एक और बता देता हूँ, अगर आप इस तरीके से पिन जनरेट करते हैं तो यहाँ पे ये 24 घंटे के लिए वैलिड रहता है। लेकिन अगर आप इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करते हैं, आपने इंटरनेट बैंकिंग चालू कर रखी है अपने अकाउंट पे, तो मैं आपको ये राय दूंगा इस तरीके से पिन ना बना के आप जो है W W dot online S B I dot com पर जाके लॉगिन कीजिए, वहाँ से पिन जनरेट कीजिए।
और वहाँ से जो पिन आप जनरेट करेंगे वो आपका परमानेंट पिन होगा, उसे आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उस पर मैं जो है पहले ही वीडियो बना चुका हूँ। अगर आप चाहें तो वीडियो हमारी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उस प्लेलिस्ट में हमने आप लोगों के लिए ये सारे वीडियो बना के रखे हुए हैं, तो आप जो है वो वीडियो देख के ऑनलाइन पिन भी बना सकते हैं। इस तरीके से चाहें तो इस तरीके से भी बना सकते हैं। खास करके ये ऑप्शन उन लोगों के लिए ज़्यादा बेनिफिट वाला है जिन लोगों के पास जो है एंड्रॉयड मोबाइल नहीं है या जो है इंटरनेट बैंकिंग यूज नहीं करते हैं। तो I hope दोस्तों यहाँ पे आप जान गए होंगे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ग्रीन पिन हम कैसे जनरेट करते हैं और ग्रीन पिन क्या होता है। हमने यहाँ पे सारा क्लियर कर दिया है। अब उम्मीद करूंगा आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन या क्वेरी नहीं रही होगी। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकॉन प्रेस कर देना, जिससे कि हमारे अगले आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।